नमस्ते, मैं हूं acharya pratishtha. स्वागत है आपका yoga विद acharya pratishtha के इस संडे स्पेशल एपिसोड में। सबसे पहले हम आप सबके बहुत बहुत आभारी हैं कि आप हमारी वीडियोस को इतना पसंद करते हैं, लाइक करते हैं, शेयर करते हैं, ताकि सभी को आप स्वस्थ रख सकें। साथ में ही आप हमें बहुत सारे सुझाव भी भेजते रहते हैं। आपके बहुत सारे सुझाव हमारे पास आए और बहुत सारी माताओं ने हमसे ये प्रश्न किया, क्योंकि सुंदरता पर हम सभी का समान अधिकार है, पर सुंदरता मात्र चेहरे की नहीं होती, पूरा शरीर हमारा स्वस्थ भी रहना चाहिए, सुडौल भी रहना चाहिए। बहुत सी माताओं का ये प्रश्न आया कि वक्ष स्थल की जो एक्सरसाइजेज है वो आप बताएं, यानी जिनकी ब्रेस्ट पूरी तरह से डेवलप्ड नहीं है वो कौन सी bharat yoga की ऐसी क्रियाएं कर सकती हैं जिनसे उनका शरीर सुडौल हो जाए, सुंदर हो जाए। ये एक बहुत आम समस्या है और हमारी जो भी मातृशक्ति है, काफी मातृशक्ति इससे परेशान रहती है। तो आज के एपिसोड में हम आपको ऐसी बहुत आसान सी bharat yoga क्रियाएं बता रहे हैं जिनके नियमित अभ्यास से आप सुडौल शरीर पा सकते हैं, फुल ग्रोथ ऑफ ब्रेस्ट आपकी हो सकती है। आप इन क्रियाओं का नियमित अभ्यास करें और हमारा वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक, शेयर और इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हरिओम। वक्ष क्षेत्र की माइक्रो एक्सरसाइजेस। अपने आसन पर सीधे खड़े हो जाएं, एड़ी पंजे मिले हुए। स्टेप 1, हथेलियों को सीने के सामने टिका दें, पाम्स फेसिंग टुवर्ड्स ग्राउंड। सांस भरते हुए हाथों को शरीर से पीछे की ओर ले जाना, ऐसे जैसे आप दोनों हाथों को मिलाने की कोशिश कर रहे हैं, जो कि संभव नहीं है। गर्दन को भी पीछे ले जाना, फुल एक्सपेंशन ऑफ चेस्ट और फाइनल स्थिति में सीने के मध्य में पड़ने वाले प्रभाव को अनुभव करना। यथा सामर्थ्य रुकना, सांस छोड़ते हुए धीरे धीरे हाथों को वापस ले आएंगे, हाथों को नीचे ले जाएंगे, रिलैक्स। इसका अभ्यास आप 4 से 5 बार तक रिपीट कर सकते हैं। स्टेप 2, सांस भरते हुए दोनों हाथों को सर से ऊपर ले जाना, कमर, कंधे, शरीर पूरा सीधा रहेगा, गर्दन भी सीधी रहेगी। और सांस भरते हुए सिर्फ हाथों को पीछे की तरफ खींचना। ऐसा करते हुए सीने के निचले हिस्से पर इसके प्रभाव को अनुभव करना, यथा सामर्थ्य रुकना और फिर सांस छोड़ते हुए हाथों को वापस ले आना। इसको भी आप 4 से 5 बार तक दोहरा सकते हैं। थर्ड स्टेप के लिए भी इसी स्थिति में खड़े रहेंगे। हाथों को आगे 45 डिग्री के एंगल पर ले जाना, हथेलियां बाहर की ओर खुली हुई। सांस भरते हुए हाथों को इसी एंगल पर पीछे ले जाना, As if you are trying to touch your palms to each other, जैसे कि आप दोनों हाथों को मिलाने का प्रयास कर रहे हैं। गर्दन को भी पीछे ले जाना और ऐसा करते समय सीने के ऊपरी हिस्से पर पड़ने प्रभाव को अनुभव करना। यथा सामर्थ्य रुकना, सांस छोड़ते हुए धीरे धीरे हाथों को वापस ले आना। इस पूरी क्रिया को आप साइड एंगल से भी देख सकते हैं, किस प्रकार से हम इसे कर रहे हैं, प्रभाव कहाँ पड़ रहा है उस पर पूरा ध्यान टिकाना है। 4 से 5 बार तक आप इसे दोहरा सकते हैं। ये ध्यान रखें कि जिन्हें बहुत ज्यादा सर्वाइकल की प्रॉब्लम है, नेक से जुड़ी हुई कोई दिक्कत है, वो गर्दन को ढीला छोड़ करके भी इसका अभ्यास कर सकते हैं। यानी अगर गर्दन को पीछे करने में जिन लोगों को चक्कर जैसा आ जाता हो, वो गर्दन को ढीला छोड़ करके भी इन क्रियाओं का अभ्यास कर सकते हैं। बद्ध पद्म आसन। बद्ध पद्म आसन के लिए सबसे पहले पद्मासन लगाएंगे। ये ध्यान रखें कि अगर आप बद्ध पद्मासन नहीं कर सकते तो हम आपको इसका एक इजी मॉडिफाइड वर्जन भी अभी दिखा रहे हैं। इस प्रकार से पद्मासन लगाया है। पद्मासन की स्थिति में दाएं हाथ से दाएं पंजे को पकड़ा है जो कि बाईं तरफ है, और बाएं हाथ से बाएं पंजे को पकड़ा है जो कि दाईं तरफ है, यानी पीछे दोनों हाथ क्रॉस हो गए और आपने अपने दोनों पंजों को हैंड्स को क्रॉस करते हुए पकड़ लिया है। सीने का पूरा एक्सपेंशन इस स्थिति में आप देखते हैं। बद्ध पद्मासन हमारी दुग्ध ग्रंथियों पर भी प्रभाव डालता है, खास करके यदि ऐसी माताएं हैं जो फीड करती हैं बच्चों को, उनके लिए भी बहुत ज्यादा लाभकारी है। बद्ध पद्मासन में थोड़ी देर बैठना, यथा सामर्थ्य जितनी देर आप इजीली बैठ सकते हैं विद नॉर्मल ब्रीदिंग, और फिर धीरे धीरे अपने हाथों को वापस ले आना। जो लोग बद्ध पद्मासन नहीं कर सकते वो इस प्रकार से इसका मॉडिफाइड वर्जन कर सकते हैं। इस प्रकार से दोनों हाथों को पीछे ले जाना पद्मासन की स्थिति में और आपस में मिला देना, यानी दोनों कोहनियों को आपने अपने हाथों से हथेलियों से पकड़ लिया है। इस स्थिति में फुल एक्सपेंशन ऑफ चेस्ट और 5 बार पूरा गहरा सांस भरना, सांस छोड़ देना, सीने पर पड़ने वाले प्रभाव को अनुभव करना, धीरे धीरे और गहरा सांस भरते हुए आगे की ओर झुकना, माथे को जमीन से छूने की कोशिश करना। माथा जमीन से नहीं छू सकते हैं तो जितना भी आप फॉरवर्ड बेंडिंग कर सकते हैं उतना ही झुकें, नॉर्मल ब्रीदिंग फाइनल पोजीशन में, और फिर सांस छोड़ते हुए वापस पूर्व स्थिति में आ जाना, पद्मासन में आ जाना, पैरों को खोल के रिलैक्स कर देना। Hope you found this video helpful. I will be uploading a new video every Sunday. Subscribe to this channel and stay connected to us. You can also like, comment, share and send your feedback.